साथियों, आज हम Shabd Sanchi चैनल के तहत गुरुकुल जो प्रोग्राम है उसमें हम बात रखने जा रहे हैं आप सबके लिए जो अजूबा बना हुआ है पाई। तो हम आज आपसे चर्चा करेंगे कि ये पाई है क्या। पाई को आप सभी जानते हैं कि पाई को इस तरह से ये लिखा जाता है, इस तरह से ये ये पाई है जो गणित में प्रयोग होता है, फिजिक्स में भी इसका प्रयोग किया जाता है और इंजीनियरिंग के फील्ड में भी इसका प्रयोग किया जाता है। बहुत सारे जो हमारे साइंस के स्टूडेंट हैं वो इसे जानते हैं और ये लगभग तीसरी या चौथी क्लास से शुरू हो जाता है और बच्चा इसे जानता है, लेकिन वो समझ नहीं पाता कि ये पाई है क्या। बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियां बीत जाती हैं और वो पाई को समझ नहीं पाते। तो हम आज इस पे ही विशेष बात करने जा रहे हैं। तो आप सब पहले तो ये जान लीजिए कि पाई कोई अजूबा नहीं है, पाई कोई अलग से चीज़ नहीं है। जिस तरह से गणित, फिजिक्स, विज्ञान के क्षेत्र में बहुत सारे नियतांकों का प्रयोग होता है। नियतांक मतलब जिनको मान्यता दे दी गई कि ये कांस्टेंट के रूप में प्रयोग होते हैं। पाई भी हमारा एक नियतांक है। हिंदी में इसको नियतांक कहते हैं, इंग्लिश में इसको हम कांस्टेंट कहते हैं, कांस्टेंट है। अब बात यह होती है कि नियतांक क्या होता है। नियतांक हम उसी चीज को कहते हैं जो अनुपात के रूप में होता है। जो अनुपात होता है उसको हम नियतांक कहते हैं। पाई भी हमारा एक अनुपात है। अनुपात कैसे होता है? जैसे मान लीजिए ये हमारा एक वृत्त है, सर्किल जिसे कहते हैं। अब वृत्त में ये जो पूरा क्षेत्र है इसको हम कहते हैं परिधि, चारों तरफ का। इसको यदि हम जोड़ें तो ये कहलाता है परिधि। तो परिधि, अब इस वृत्त का ये हुई त्रिज्या, त्रिज्या है ना, जिसको हम त्रिज्या कहते हैं, अर्धव्यास कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं, अर्धव्यास भी कहते हैं। और इस लाइन को अगर हम पूरा जोड़ दें तो ये हमारा कहलाता है व्यास। तो परिधि बटे व्यास, ये ये जो अनुपात होता है, परिधि मतलब पूरी ये जो लंबाई है वृत्त की और इसका ये जो व्यास है, तो परिधि बटे व्यास, इसको सबसे पहले नाम दिया गया पाई। ये पाई होता है। तो पाई जब भी बात आए तो हमारे दिमाग में ये हमेशा रहना चाहिए कि पाई का मतलब है परिधि बटे व्यास।
परिधि और व्यास का जो अनुपात आएगा उसको हम कहते हैं पाई। इसी से फिर हमारा ये सर्किल का फार्मूला बन जाता है, वृत्त का फार्मूला बन जाता है, और इसको हम कह देते हैं परिधि का मान कितना होगा। तो आप देख रहे हैं इससे परिधि है ये, और इसके बटे एक कर दें और ये जो है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो, हो जाएगा। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से क्या बनेगा, परिधि गुणित एक बराबर पाई गुणित व्यास। ये पाई गुणित व्यास हो जाएगा। पाई गुणित व्यास हो जाने से आप देख रहे हैं तो ये भी रहता है बच्चों को, ये दसवीं स्टैंडर्ड पे, ग्यारहवीं पे, बारहवीं पे, आगे वाली क्लासों में भी ये चीज़ रहती है कि परिधि, वृत्त के परिधि का सूत्र क्या होता है। तो अब ये बच्चे को बड़े सरल हो जाएगा क्योंकि उसने ये चीज़ समझ ली है कि पाई बराबर क्या होता है, परिधि बटे व्यास। तो परिधि बटे व्यास, अब व्यास को जो हम संकेत देते हैं, जिस तरह से पाई इस अनुपात का संकेत है, उसी तरह से व्यास का संकेत होता है डी। तो परिधि बराबर क्या हो गया, पाई डी। अब चूंकि व्यास जो होता है, इसमें अभी आपने हमने आपको बताया कि केंद्र से ये दूरी भी त्रिज्या है और केंद्र से ये दूरी भी त्रिज्या है, मतलब एक आर ये हो गया और एक आर ये हो गया, तो पूरे व्यास में कितने आर हो गए, दो। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं पाई गुणित टू आर. तो इस तरह से परिधि बराबर टू पाई आर, ये हमारा फार्मूला बन गया वृत्त के परिधि का, जो व्यास के रूप में भी है और त्रिज्या के रूप में भी है। अब यहाँ पे पाई आ गई, तो ये सबसे ज़्यादा यूज जो होता है, बच्चा जो यूज करता है और दैनिक जीवन में भी हम जो यूज करते हैं, उसमें सबसे अधिक यूजफुल ये फार्मूला होता है, जो एक पाई डी के रूप में है। परिधि को हम सी लिखते हैं, सरकमफ्रेंस कहते हैं इंग्लिश में, इसलिए पाई डी। और यहाँ भी हम लिख सकते हैं सी बराबर टू पाई आर. ये पाई का मान एक्चुअल में रहता है। अब इसी में जब गणितज्ञों ने बहुत सारा प्रयोग किया, अब इस प्रयोग के रूप में हम जानें कि पाई का मान, पाई का मान कितना होता है। तो पाई का मान ये रख दिया गया कि बाईस बटे सात होता है। कुछ लोगों ने कहा नहीं, पाई का मान तीन दशमलव एक चार होता है। अब वर्तमान समय में तो पाई का मान एक लाखवें स्थान तक निकाला जा चुका है और एक लाखवें स्थान तक और उससे आगे भी लोग प्रयास कर रहे हैं ये मान निकालने का, तो बहुत लंबा, जैसे एक चार, एक पाँच और इस तरह से बहुत सारे मान एक लाखवें स्थान तक निकाले जा चुके हैं। और इस पे प्रयास लगातार चल रहा है कि हम इन मानों को और करोड़वें स्थान तक, सौ करोड़वें स्थान तक निकाल के देखें। और ये प्रयोग चल रहा है, निरंतर प्रयोग चल रहा है। अब यही पाई, अभी यहाँ पे पाई हमने आपको अनुपात के रूप में बताया। जब पाई को हम संख्या के रूप में लाते हैं तो हम कहते हैं कि पाई अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। पाई क्या है? अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। यहाँ भी लोगों को बहुत सारा कंफ्यूजन होता है, क्योंकि संख्याएं जो होती हैं जिनकी हम बात करते हैं वो कहलाती है वास्तविक संख्या। अब वास्तविक संख्या जो बनती है वो दो प्रकार से बनती है, तो आप थोड़ा संख्या पे बात कर लें। वास्तविक संख्या दैनिक जीवन में हम जो भी संख्या यूज करते हैं वो कहलाती है वास्तविक संख्याएं। वास्तविक संख्याएं 1860 के पहले तक केवल वास्तविक संख्याएं होती थी। 1860 में आयोटा आ जाने से काल्पनिक या अधिकल्पित संख्याएं भी आ गई, तो अब क्षेत्र बदल गया। लेकिन पहले वास्तविक संख्या बस होती थी। अब वास्तविक संख्या जो है वो दो दो संख्याओं से बनती है, दो प्रकार, दो प्रकार की संख्याएं, दो प्रकार की संख्याएं हैं। इसमें पहली है परिमेय, परिमेय संख्या और दूसरी है अपरिमेय संख्या। अब पाई को हम अपरिमेय संख्या में रखते हैं, तो ये बात भी अपन जान लें क्यों रखते हैं, ये हमेशा कंफ्यूजन रहता है। नाइन्थ क्लास के बच्चों का आता भी है कि पाई क्या है, कुछ बच्चे अपरिमेय लिखते हैं, कुछ बच्चे परिमेय लिखते हैं। <coughs> कॉलेज लेवल पे भी हम पूछ लें तो जो बच्चा प्रॉपर तरीके से कॉन्सेप्ट नहीं कि उसका क्लियर है तो वो कुछ भी बोल देगा, तो ये जाने। अब परिमेय संख्या, परिमेय संख्या की परिभाषा है p बटे क्यू और q does not equal to zero. जिन संख्याओं को हम बटे के रूप में लिख सकें वो संख्याएं परिमेय संख्याएं कहलाती हैं, बशर्ते क्यू जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। और p और q does not equal to zero, p और q दोनों जो है बिलोंग्स टू, मतलब p और q क्या हो सकता है, तो p और q किसको बिलोंग करेगा, इंटीजर को। इंटीजर को आजकल हम z से लिखते हैं, जेलन शब्द से आता है इसलिए हम इसको z belong करते हैं। आई से भी लिखते हैं बहुत सारे लोग, पी क्यू को इंटीजर चूंकि कहते हैं तो आई भी कह देते हैं। लेकिन इसमें शर्त एक ही है कि क्यू जीरो नहीं होना चाहिए। क्यों? अब ये प्रश्न आता है क्यू जीरो क्यों नहीं होना चाहिए, तो ये देखिए आपके सामने लिखा है, अगर हमने लिखा एक बटे जीरो लिख दिया तो एक बटे जीरो अभी तक विश्व में किसी ने इसको डिफाइन नहीं किया है, ये परिभाषित नहीं है, ये अपरिभाषित है।
अपरिभाषित है और अपरिभाषित के लिए हमने पाई जैसा ही संकेत बना दिया है अनंत का, ये चिन्ह बन जाता है, ये अपरिभाषित को व्यक्त करता है। इसीलिए यहां पे लिखा गया है Q does not equal to zero. अब देखिए ये बात हो गई। अब अपरिमेय संख्या क्या है? जो संख्या P बटे Q के रूप में नहीं लिखी जा सकती है। कौन सी संख्याएं नहीं लिखी जा सकती? जैसे रूट टू, रूट टू को हम बटे में नहीं लिख सकते, रूट थ्री, रूट फाइव, ये सभी अपरिमेय संख्याएं होती हैं। तो पाई को भी हमने अपरिमेय संख्या में ही रखा है। अब यहां पे धारणा आती है कि आप कह रहे हैं कि पाई का मान बाईस बटे सात होता है, बिल्कुल सही बात है, पाई का मान बाईस बटे सात होता है, तो फिर इसको तो हमने बटे में लिख दिया, तो कंट्राडिक्ट आ गई बात कि आप कह रहे हैं कि अपरिमेय संख्या वह संख्या होती है जो बटे के रूप में नहीं लिखी जा सकती, लेकिन यहां तो बाईस बटे सात हमने लिख दिया। तो यही मैं बताना चाह रहा हूं कि पाई का मान बाईस बटे सात नहीं होता है, पाई का मान बाईस बटे सात सूक्ष्म रूप में मान लिया गया है। जैसे किसी का नाम मान लिया जाता है कि ये फलाने हैं, उसी प्रकार से ये मान लिया गया है। बाकी तो हमने आपको बताया कि 22 में आप सात का भाग देते जाइए तो ये एक लाखवें स्थान तक लोगों ने निकाल लिया है, तीन दशमलव एक चार एक चार एक पाँच नौ छः इस तरह से आता जा रहा है और ये निश्चित नहीं हुआ है। जबकि परिमेय संख्या वो संख्या होगी जिसका डिवीजन निश्चित होगा, कितना भी रिपीट होने के बाद वो निश्चित हो जाएगा, और ये अनिश्चित है, इसीलिए ये अपरिमेय में आती है। लेकिन सरलता के लिए, हल करने के लिए इसको हमने बाईस बटे सात मान लिया। और ये माना किसने? ये आर्किमिडीज ने जब प्रयोग किया तो आर्किमिडीज ने सबसे पहले ये माना। ये चीज आपको नहीं होगी जानने में। आर्किमिडीज पहला ऐसा व्यक्ति था जिसने पाई का मान बाईस बटे सात दिया और तब से ये बाईस बटे सात चला आ रहा है और हम इसका प्रयोग कर रहे हैं। अब नए परिप्रेक्ष्य में हम तीन दशमलव एक चार लिखते हैं, तब ये अपरिमेय के रूप में व्यक्त होता है। जब हम बाईस बटे सात लिखते हैं तो हमारे मन में धारणा आ जाती है कि ये परिमेय है, लेकिन ये माना गया मान है, ना कि ये एक्चुअल मान उसका होता है। अब ये आप कैसे पता करेंगे कि बाईस बटे सात इसका मान आ जाता है या बाईस बटे सात मान नहीं आता है? तो इसके लिए देखिए बिल्कुल सरल सा प्रयोग है। आप अलग अलग त्रिज्या के, अलग अलग त्रिज्या के, जैसे हमने ये दो सेंटीमीटर की त्रिज्या ले ली, ये मान लो हमने तीन सेंटीमीटर की त्रिज्या ले ली, है ना। ये मान लो हमने चार सेंटीमीटर की त्रिज्या ले ली, और बड़ा हम अगर ले लेते हैं तो मान लो हमने आठ सेंटीमीटर का। आप अलग अलग प्रयोग करिए, अलग अलग त्रिज्या के सर्किल बनाइए और उन सर्किलों का परिधि नापिए और उनका अनुपात नापिए, तो आपको मोटे तौर पे ये मिलेगा कि उसका हमेशा जो अनुपात आएगा वो बाईस बटे बाईस बटे सात के रूप में आएगा। और इसीलिए पूरे विश्व में ये मान्यता है कि पाई का मान बाईस बटे सात होता है। लेकिन ये माना हुआ मान है, परिकलित करके ये मान लिया गया, धारणा के रूप में मान लिया गया है, एक्चुअल मान उसका अभी तक पता नहीं है, क्योंकि अभी भी भाग देने पे वो अलग-अलग जो है अंक आते जा रहे हैं, कोई भी अंक लगातार रिपीट में नहीं हो रहे हैं, इसीलिए पाई को हम अपरिमेय संख्या के तहत रखते हैं। अब आगे हम बात करते हैं इस पे कि अब एक, एक मन में और धारणा आती है कि साहब ठीक है, परिधि बटे व्यास को पाई ही क्यों माना। तो देखिए यहां पे मैं आपको बता दूं कि विश्व में सबसे पहले विज्ञान जो आया, जिसे आप साइंस कहते हैं इंग्लिश में और हिंदी में विज्ञान, विज्ञान की जो उत्पत्ति हुई या गणित की जो उत्पत्ति हुई, उत्पत्ति तो कई जगह हुई, गणित हिंदुस्तान में भी था, गणित ब्रिटेन में भी था, गणित अमेरिका में भी हुआ, लेकिन विश्व की जो मान्यताएं हुई वो सभी मान्यताएं आती हैं यूनान, जिसे हम ग्रीस कहते हैं, ग्रीस देश, यूनान देश, लैटिन, लैटिन भाषा का जो प्रयोग होता है, हर नियतांक हर चीज का प्रयोग हम वहीं से करते हैं। तो यूनान वासियों ने क्या देखा, आपने सुना होगा मिस्र के पिरामिड, मिस्र के पिरामिड में पाई का प्रयोग हुआ है। उनकी चौड़ाई जो है और उनकी ऊंचाई जो है, तो चौड़ाई और ऊंचाई का जो अनुपात निकाला गया वो पाई के डबल, दुगने के बराबर है। वहां मतलब ग्रीसवासी पाई को पहले से जानते थे, इसीलिए उन लोगों ने सबसे पहले पाई का प्रयोग किया और उन्होंने कहा सरकमफ्रेंस यानी परिधि, परिधि और बटे व्यास, ये सबसे पहले उन लोगों ने किया, इसीलिए ये उनका दिया हुआ नियतांक है। हो सकता है कि हिंदुस्तान में कोई और संकेत इसको दिया जा सकता था, लेकिन चूंकि वहां से चल रहा था और पिरामिड जो बने हुए हैं वो सिंधु सभ्यता के समकालीन हैं, यानी 2500 से 3500 ईसा पूर्व के पहले की बात हम कर रहे हैं, 2500 से 3500 ईसा पूर्व की बात हम कर रहे हैं।
तो इतने की जब हम बात कर रहे हैं तो इसके इस समय तो कोई लिखित था नहीं, इसलिए वो धारणा हमारी चली आ रही है और इसे संकेत के रूप में, एक मानक के रूप में, एक चिन्ह के रूप में हम इसका प्रयोग कर रहे हैं। और ये आज हमारे साइंस, इंजीनियरिंग, गणित, जहाँ भी साइंस का यूज होता है और परिधि बटे व्यास की बात आती है, वहाँ हम पाई नियतांक का प्रयोग करते हैं। इसी परिप्रेक्ष्य में सत्रह सौ छह, 1706 से ये बात मानी जाने लगी कि पाई का मान बाईस बटे सात होगा और तभी से जो है 15 मार्च को पाई दिवस मनाया जाने लगा। तो ये बात यहाँ की है, तत्कालीन है, मतलब 1706, अभी हम 2024 में हैं तो आप लगा लीजिए तीन सौ, तीन सौ साल पहले की बात है। लेकिन इसकी, इसका जो उदय है और पहले हो सकता है, लेकिन जो लिखित या मानक के रूप में जो हमें प्राप्त हुआ है उसमें ये पाई जो है 2500 से 3500 ईसा पूर्व जो पिरामिड बने हैं उन पिरामिड में इसका प्रयोग समझ में आता है। अब आते हैं हम भारत में, तो भारत में पाई का जो सबसे पहला प्रयोग मिलता है, यानी परिधि बटे व्यास का जो अनुपात मिलता है वो सुलभ सूत्रों में मिलता है। सुलभ सूत्रों में, सुलभ सूत्र जो है वो 600 ईसा पूर्व के आसपास के हैं, 600 ईसा पूर्व इनमें ये बात होती है। और यहाँ इन्हीं में एक जगह लिखा है कि रूट दस का जो वर्गमूल आएगा वो पाई के मान के बराबर होगा, यानी रूट दस का और रूट दस का अनुपात भी इसका वर्गमूल निकालेंगे तो वो भी तीन दशमलव एक चार समथिंग कुछ आता है। तो उसमें ऐसा आपको सुलभ सूत्रों में लिखा मिलेगा, जिनसे बहुत सारे हम प्रयोग करते हैं। फिर हम आते हैं आर्यभट्ट ने सबसे पहले इसका प्रयोग किया, भारतीय गणितज्ञ आर्यभट्ट। आर्यभट्ट ने सबसे पहले इसको बताया और आर्यभट्ट ने कहा कि 100 में 4 जोड़िए, 100 में 4 जोड़िए, फिर 8 से गुणा करिए और फिर बासठ हजार जोड़ दीजिए और फिर बीस हजार से भाग दे दीजिए, तो जो मान प्राप्त होगा वो मान पाई का होगा। और ये दशमलव के 10 स्थानों तक आज भी सही है, वर्तमान समय में भी। और जबकि आर्यभट्ट जो है आठवीं शताब्दी के आसपास के व्यक्ति थे और उनके द्वारा ये जो मान दिया गया वो आज भी मान्य है और ये उन्होंने फार्मूला दिया था, उस फार्मूले से ये मान निकला। फिर रामानुजन ने भी इस पे काम किया और रामानुजन ने दस हजारवें स्थान तक इसका मान निकाल के बताया भारतीय गणितज्ञ के रूप में, और वो मान पे भी आज लोग प्रयोग कर रहे हैं, विश्व उस पर रिसर्च कर रहा है और वो रिसर्च चल रही हैं। पर मोटे तौर पे जो अपन जानते हैं तो मोटे तौर पे पाई का मान, पाई क्या है, मैंने आपसे चर्चा की कि पाई को हमें अगर समझना है तो पाई एक नियतांक के रूप में है, एक स्थिरांक के रूप में है, एक संकेत के रूप में है, और जिसे हम सर्किल से लेते हैं, वृत्त से लेते हैं, और ये परिधि, वृत्त की परिधि और बटे वृत्त का व्यास और परिधि और व्यास का जो अनुपात आएगा उसे हम पाई कहते हैं। अब इसे हमें प्रयोग के तौर पे देखना है तो अलग-अलग त्रिज्याओं के हम सर्किल लें, उनको हम नापें, उनका अनुपात निकालें, तो वो अनुपात हमको लगभग बाईस बटे सात के आसपास प्राप्त होगा और इस तरह से हमारा पाई का मान हमको प्राप्त हो जाता है। अब पाई पे बहुत सारा खोज चल रहा है, पाई पे बहुत सारे प्रयोग चल रहे हैं, पाई हर जगह यूजफुल है, क्योंकि आधुनिक दुनिया में, मॉडर्न वर्ल्ड में हम जब आते हैं तो स्थिरांक के रूप में पाई का हम हर जगह प्रयोग करते हैं, बहुत सारा इस पे काम चल रहा है। तो ये मैंने इतिहास के रूप में आपको बताया कि हिस्ट्री कैसे आई, भारतीय गणितज्ञ में क्या था, विश्व में पाई कहाँ से आया, तो पाई विश्व में यूनान देश से आया, ग्रीक देश से आया, और वहाँ मिस्र के पिरामिडों से सबसे पहले इसका प्रयोग किया गया, वहाँ से ये आया। भारत में ये सुल्ब सूत्रों में सबसे पहले मिलता है, फिर आर्यभट्ट में मिलता है, लीलावती में इसका उल्लेख है, है ना, और भी बहुत सारे चीज़ों में, बहुत सारे ग्रंथों में इसका प्रयोग मिलता है, भारतीय गणितज्ञ में, लीलावती में भी मिलता है। लेकिन इसका संदर्भ हमेशा सर्किल, वृत्त के संदर्भ में ही प्रयोग होता है, और वृत्त के संदर्भ में यह प्रयोग होता है। <coughs> संख्या के रूप में जब आते हैं तो संख्या के रूप में इसको हम अपरिमेय संख्या में रखते हैं। अपरिमेय संख्या में बाईस बटे सात, चूंकि बाईस में सात का भाग देंगे तो वो भाग जाता रहता है, वो कभी समाप्त नहीं होता, इसलिए उसको हम अपरिमेय संख्या में रखते हैं। बटे के रूप में जरूर लिख रहे हैं, बिल्कुल क्लियर रहिए, लेकिन वो भाग चूंकि समाप्त नहीं हो पा रहा है इसीलिए वो अपरिमेय में चला जाता है। तो ये पाई की बात है। गणित में प्रयोग करते हैं, इंजीनियरिंग छात्रों में प्रयोग करते हैं, मेडिकल साइंस में भी यूज हो रहा है, क्योंकि पाई जहां भी हम बात करेंगे, भाई टैबलेट हम बना रहे हैं, एक टैबलेट हम सर्किल के बेस में बनाते हैं तो हमें पाई की जरूरत पड़ेगी। अब पाई में तो बहुत सारी चीजें हो गई अब, तो ये बात हमको ध्यान रखनी पड़ेगी कि हमें पाई का मान किस तरह से ये प्रयोग है। तो अगर ये हम जान जाते हैं तो हमको आसानी होती है, गणित पढ़ने में आसानी होती है, क्योंकि अब पाई कहीं भी आएंगे आप, आप अगर जो है गोले में आएंगे तो गोले का भी सूत्र, गोले का आयतन भी हम निकालेंगे, तो गोले का आयतन जब हम निकालते हैं तो चार बटा तीन पाई आर क्यूब होगा। तो पाई सेंस वही है कि पाई हर जगह आपको, पाई यहां भी आ गया, फार्मूला बदल गया लेकिन पाई वही आ गया। बेलन का हम निकालेंगे तो बेलन का आयतन भी होगा, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। शंकु में आएंगे, जहां भी हम आएंगे तो पाई आपको हर जगह आएगा। क्यों क्यों क्योंकि जब हम त्रिज्या की बात करेंगे, जब हम सरकमफ्रेंस की बात करेंगे, जब हम वॉल्यूम की बात करेंगे, तो वॉल्यूम भाई हम बात कर रहे हैं बेलन की, बेलन हमने बनाया, लेकिन बेलन जब आप बनाओगे तो ये आपका सर्किल बनेगा। जब आप ये बेलन बनाओगे तो ये ये सर्किल आपका बनेगा। तो जहां भी सर्किल बनेगा, ये ये सर्किल आपका बन गया। तो जब ये सर्किल आपका बन गया, ये सर्किल आपका बन गया, ये सर्किल आपका बन रहा है, यानी परिधि आपकी आ, आ रही है। तो जब परिधि आ गई और ये उसकी क्या हो गई, त्रिज्या, तो परिधि और त्रिज्या का अनुपात ही, परिधि और व्यास का अनुपात ही तो पाई है, इसलिए हर फार्मूले में हमको पाई मिलेगा। तो बच्चों यहां बिल्कुल भी भ्रमित होने की जरूरत नहीं है कहीं भी, क्योंकि जहां भी हम जिस भी चीज का प्रयोग करेंगे, ये आपका बेलन है, ये आपका सर्किल है, ये आपका कोन है। यदि आप कोन लेते हैं, कोन है, कुप्पी है, ये ये देखिए कोन है, यहां भी आपका सर्किल बन रहा है। तो सर्किल हर जगह, जहां भी सर्किल बनेगा वहां पाई आएगा। इसीलिए, और गणित बिना इनके इन, इन चीजों के पूरी नहीं होती, इन्हीं की स्टडी तो हमें करना है, इसीलिए पाई की हमको हर जगह आवश्यकता पड़ती है। हमें पुल बनाना है, हमको पटरी डालनी है, हमें कोई भी कंस्ट्रक्शन करना है दैनिक जीवन में, तो हमें इनका प्रयोग करना पड़ेगा, क्योंकि वो कंस्ट्रक्शन या तो वृत्ताकार होगा, या तो बेलनाकार होगा, या तो शंक्वाकार होगा, इसीलिए हमें उसमें इन नियतांकों का प्रयोग करना ही पड़ता है। तो ये ध्यान रखना है कि पाई एक नियतांक है, स्थिरांक है, कांस्टेंट वैल्यू है, और ये अनुपात है। इसीलिए पाई पाई में कोई यूनिट नहीं होती। अब ये आता है कि भाई पाई, हम ये नहीं कह सकते कि पाई जो है पाई वर्ग मीटर है, है ना, पाई वर्ग सेंटीमीटर है, ऐसा हम नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि पाई इनका अनुपात है, और जो भी चीज अनुपात में निकलती है उसका कोई भी मात्रक नहीं होता, इसीलिए पाई अकेला पाई होता है। तो इनका अनुपात जो हम निकाल के देंगे आपको, जो अनुपात आप निकालेंगे वही आपका पाई कहलाएगा। तो इस तरह से हम फार्मूले का कंसंट्रेट कर देते हैं और फार्मूला हमारा बन जाता है। अब इस पे और ज़्यादा प्रयोग चल रहे हैं, और ज़्यादा रिसर्च की जा सकती है, लेकिन बेसिक जानकारी जो पाई की है वो पाई यही है कि पाई जो है वो सर्किल से आता है, और सर्किल में उसकी जो परिधि है और उसका जो व्यास है उसी के अनुपात को हम पाई कहते हैं।
इतनी बात हम जानें तो आगे जहां भी हम उसका प्रयोग करेंगे तो हम उसको वहां पे इंटरप्रेटेड कर देंगे और वो पाई हमारा निकल के आ जाएगा। हम अब डीपली उसमें बहुत सारा कि किसने कितने प्लेस पे वैल्यू निकाली, किस गणितज्ञ ने कितना काम किया, किस देश ने उसमें कितना वर्क किया, तो ये शोध के विषय हैं और उनके अलग अलग जो है उस पर काम चल रहे हैं और बहुत सारा काम चल रहा है। तो उस कार्य को हम जो है करके और निकाल के उनके और प्लेसेस तक, बाकी मेरी जानकारी में एक लाखवें स्थान तक पाई का मान निकाला जा चुका है, उससे आगे प्रयास चल रहा है। रामानुजन जो हमारे गणितज्ञ थे, जिनका जन्मदिन 22 दिसंबर को मनाया जाता है, उन्होंने भी पाई पे काम किया और दस हजारवें स्थान तक वो शुद्ध मान दे पाए बिना किसी <coughs> मशीन के, बिना किसी मशीन के उन्होंने ये प्रयोग करके बताया। तो ये है हमारा पाई। इसी की जानकारी के लिए पूरा विश्व 15 मार्च को पाई दिवस मनाता है कि पाई के बारे में बच्चे जानें, पाई क्या है, पाई का प्रयोग करें। उससे जब हमारा ये भी होता है कि पाई को हम जानेंगे तो हम मिस्र के पिरामिड को भी जानेंगे, हम अपने सुल्ब सूत्रों को भी जानेंगे, हम आर्यभट्ट को भी जानेंगे, तो इन सब को जानेंगे। पाई चूंकि एक चीज नहीं है, पाई को जानने के लिए हम पूरी चीज चीज़ों को जानेंगे। तो हम जब पाई की बात करेंगे तो हमारे दिमाग में आएगा कि मिस्र के पिरामिड हैं, तो हमारा इंटरेस्ट बढ़ेगा, हमारी जानकारी बढ़ेगी, हमको तथ्यात्मक प्राप्त होगा कि मिस्र के पिरामिड कैसे थे, कितना उनका था, कितना व्यास था, कितनी ऊंचाई थी, तो पाई के रूप में कैसे वो निकाले गए, ये चीज़ हम निकाल के वहाँ से वहाँ से भी ये जानकारी हम प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरह से ये पाई का मान है।
तो ये थी पाई की पूरी कहानी, जिसमें राजेश सर ने पाई का पूरा कॉन्सेप्ट समझाया। आपको हमारा ये वीडियो कितना यूजफुल लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, और साथ में ये भी बताएं कि आप अगला लेक्चर किस टॉपिक पर चाहते हैं, क्योंकि हमने गुरुकुल का यह खास कार्यक्रम खासकर उस वर्ग के लिए रखा है जिसके मन में सीखने और जानने की लालसा है। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं गुरुकुल के अगले एपिसोड में।